Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम लोग टेस्ट नंबर थर्टीन कवर करेंगे, जो कि वर्ल्ड ज्योग्राफी का तेरहवां टॉपिक है, जिसका नाम है विश्व के प्रमुख औद्योगिक क्षेत्र। ठीक है गाइज, मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, इसलिए आई थिंक दो दिन से या तीन दिन से आवाज़ थोड़ी लो होगी, बट ठीक है, मैं बेस्ट देने की कोशिश करूँगी। फ़िलहाल <clears throat> स्टार्ट करेंगे <clears throat> फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। लौह अयस्क क्षेत्र मेसाबी रेंज किस देश में अवस्थित है? आपके ऑप्शन हैं अमेरिका, ब्राज़ील, दक्षिण अफ्रीका या फिर चीन। सो करेक्ट आंसर जो है अमेरिका है, option number A is correct. All right, यहाँ बाकी के भी दे रखे हैं, देखिए ये देश दे रखे हैं और यहाँ पर लौह अयस्क क्षेत्र दे रखे हैं। अमेरिका में मेसाबी रेंज है जो कि सुपीरियर झील के पास है, ब्राज़ील में इताबीरा पहाड़ी है और दक्षिण अफ्रीका में पोस्ट मासबर्ग क्षेत्र है जो कि ट्रांसवाल में है। उसके बाद चीन में मंचूरिया, शानसी और शांतुंग है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा लौह अयस्क क्षेत्र ऑस्ट्रेलिया में स्थित है? ऑप्शंस हैं मैग्नीटोगोर्स्क या फिर सॉरी मैग्नीटोगोर्स्क पर्वत है, किरूना, पिलबारा या फिर क्रिवाय राग। तो करेक्ट आंसर है पिलबारा, ऑप्शन नंबर सी। रूस में है मैग्नीटोगोर्स्क पर्वत, स्वीडन में है किरुना व गैलीबारा, ऑस्ट्रेलिया में पिलबारा क्षेत्र है, यूक्रेन में क्रिवाय राग है। चीन का पेंकी क्षेत्र किस खनिज हेतु प्रसिद्ध है? ऑप्शन है लौह, चांदी, सोना या फिर manganese. So correct answer is manganese, option number D. बाकी जो है पेंकी क्षेत्र जो है चीन से संबंधित है और दक्षिण अफ्रीका जो है पोस्ट मासवर्ग क्षेत्र और गैबोन जो है माउड खान। नेक्स्ट जो है माउड खान हेतु प्रसिद्ध है। नेक्स्ट इसमें दे रखा होगा जो आंसर है। ओके, आंसर तो इसमें दे ही दिया ना, इसीलिए यहाँ पर ठीक है। नेक्स्ट है निकोपोल मैग्नीज क्षेत्र किस देश में स्थित है? ऑप्शन है यूक्रेन, इटली, ब्राज़ील या फिर यूएसए। तो यह निकोपोल मैग्नीज क्षेत्र जो है यह स्थित है यूक्रेन में, option number A is correct.
यूक्रेन में निकोपोल है। बात करें अगर मीनास ग्रेस, मोटोग्रासो और अपामा क्षेत्र की, वो सब कहाँ पर हैं? ब्राज़ील में। विश्व का प्रमुख तांबा क्षेत्र जिसका नाम है चुक्विकमाटा किस देश में अवस्थित है? चिली, अमेरिका, कांगो या फिर दक्षिण अफ्रीका? तो यह अवस्थित है चिली में। Option number A is correct. बाकी के जो क्षेत्र हैं, अमेरिका में एरिजोना व मोंटाना प्रांत है, कांगो में कटंगा क्षेत्र है, दक्षिण अफ्रीका में ट्रांसवाल व केप प्रांत है। निम्नलिखित में से कौन सा तांबा क्षेत्र ऑस्ट्रेलिया में स्थित है? Sudbury, Mount Morgan, Mount Isa या फिर बी और सी दोनों, यानी कि माउंट मोर्गन व माउंट ईसा दोनों ही हैं। डेफिनेटली दोनों ही हैं, आंसर डी हो जाएगा, बी और सी। कनाडा में सडबरी है और उसके अलावा ऑस्ट्रेलिया में माउंट मोर्गन व माउंट ईसा है। नेक्स्ट है, ऑस्ट्रेलिया का वाइपा क्षेत्र किस खनिज हेतु प्रसिद्ध है? लौह, बॉक्साइट, सोना या फिर मैग्नीज? तो यह प्रसिद्ध है बॉक्साइट हेतु। Option number B is correct. यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया तो वाइपा क्षेत्र हेतु प्रसिद्ध है, रूस कोला कोला प्रायद्वीप हेतु प्रसिद्ध है, इसके अलावा गिनी बोक या फिर बोफा हेतु प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, उत्तरी नेटाल प्रांत जो कि एक बॉक्साइट उत्पादन क्षेत्र है, किस देश में अवस्थित है? ऑप्शन हैं चिली, अमेरिका, कांगो या फिर दक्षिण अफ्रीका। तो करेक्ट आंसर जो है वह दक्षिण अफ्रीका है। Option number D is correct. Bauxite क्षेत्र दे रखे हैं, उत्तरी नेटाल प्रांत दक्षिण अफ्रीका में है और सेंट एलिजाबेथ सेंट मैरी क्षेत्र जमैका में है। इंडोनेशिया का बांगा क्षेत्र किसके उत्पादन हेतु जाना जाता है? टिन, बॉक्साइट, सोना या फिर मैग्नीज? तो यह जाना जाता है टिन हेतु। Option number A is correct. इसके अलावा टिन उत्पादक क्षेत्र मतलब विभिन्न देशों में कहाँ कहाँ पर है? चीन में युन्नान व हुनान, मलेशिया में पेनांग व सेलांगोर, इंडोनेशिया में बांगा, थाईलैंड में यूकेट। ऑस्ट्रेलिया में ब्रोकेन हिल किस धातु के उत्पादन के लिए जाना जाता है? टिन, बॉक्साइट, सोना या फिर चांदी? तो यह जाना जाता है चांदी हेतु। Option number D is correct. चांदी उत्पादन क्षेत्र और देश यानी कि डिफरेंट कंट्रीज़ में कौन से कौन से क्षेत्र हैं। मैक्सिको में चिहुआ हुआ, इसके अलावा जकाटेक्स्ट भी है। ऑस्ट्रेलिया में ब्रोकेन हिल और माउंट ईसा है। कनाडा में क्यूबेक और ऑन्टेरियो है, ऑन्टोरियो है। अमेरिका में एरिजोना, मोंटाना और कोलोराडो है। बोलिविया में पोटेसी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन दक्षिण अफ्रीका में सोने का प्रमुख उत्पादक केंद्र है? ऑप्शन हैं जोहान्सबर्ग, किम्बरले, बॉक्सबर्ग या फिर उपरोक्त सभी। सो करेक्ट आंसर is तीनों ही दक्षिण अफ्रीका में है, आंसर डी हो जाएगा। देश दे रखे हैं और सोना उत्पादन क्षेत्र दे रखे हैं। ऑस्ट्रेलिया में कालगुर्गी, कूलगार्डी, माउंट मोर्गन है। अमेरिका में अलास्का और कैलिफोर्निया है। दक्षिण अफ्रीका में जोहान्सबर्ग, किम्बरले और बॉक्सबर्ग है। नेक्स्ट है, कांगो का कटंगा पठार किसके उत्पादन हेतु विश्व प्रसिद्ध है? हीरा, बॉक्साइट, सोना या फिर चांदी। तो यह प्रसिद्ध है हीरा हेतु, option number A is correct. हीरा के उत्पादन क्षेत्र और किन किन देशों में है, कहाँ कहाँ पर? दक्षिण अफ्रीका में जोहान्सबर्ग, किम्बरले और केप टाउन है। कांगो में कटंगा पठार है और भारत में पन्ना और इसके अलावा गोलकुंडा की खानें हैं। प्रसिद्ध कोयला उत्पादन क्षेत्र डोनबास किस देश में है? ऑप्शन हैं चीन, अमेरिका, यूक्रेन या फिर रूस। तो यह है यूक्रेन में, option number C is correct. ठीक है, तो कोयला क्षेत्र है और देश हैं, देख लेते हैं इस टेबल को भी। चीन में जो कोयला क्षेत्र से संबंधित, कोयला उत्पादन से संबंधित क्षेत्र हैं, शांसी है, मंचूरिया है और बीजिंग है। अमेरिका में अल्पेशियन क्षेत्र है, मिसौरी है, इसके अलावा ओक्लाहोमा है। बात करें यूक्रेन की तो वहाँ पर डोनेट्स या फिर डोनबास क्षेत्र है। रूस में मॉस्को, टूला एंड कुजबास क्षेत्र है, सखालीन है, उसके अलावा कुजनेट्स है, कुजनेट्स्क, ठीक है। नेक्स्ट है रूर घाटी निम्नलिखित में से किसके उत्पादन हेतु विश्व प्रसिद्ध है? योर ऑप्शंस आर हीरा, कोयला, सोना या फिर चांदी। तो यह प्रसिद्ध है कोयला हेतु, option number B is correct. विश्व में कोयला के प्रमुख क्षेत्र हैं, एक सेकेंड, यस सही है। आ, कोयला के क्षेत्र हैं जर्मनी में रूर घाटी और सार क्षेत्र हैं, ब्रिटेन में नाटिंघम, यॉर्कशायर और डर्बीशायर, इसके अलावा ब्रिस्टल भी है। इसके साथ ही हम बात करें ऑस्ट्रेलिया की तो न्यू साउथ वेल्स है, दक्षिण अफ्रीका में ट्रांसवाल और नेटाल है। मराकैबो झील किस देश में स्थित है जो कि एक पेट्रोलियम उत्पादन क्षेत्र है? ऑप्शन है सऊदी अरब, वेनेजुएला, कुवैत या फिर Iraq. So correct answer is Venezuela, option number B is correct. देश दे रखे हैं और पेट्रोलियम उत्पादन के क्षेत्र हैं। सऊदी अरब में धावर, अबकीक और कातिफ है। वेनेजुएला में मराकैबो झील और ओरिनोको बेसिन है। कुवैत में बुरहान पहाड़ी है। इराक में बसरा और किरकुक है।
निम्नलिखित में से कौन सा यूरेनियम उत्पादन क्षेत्र कनाडा में अवस्थित है? ऑप्शंस आर अथाबास्का, कोलोराडो पठार, कटंगा पठार या फिर विटवास विटवाटरसरैंड पठार पहाड़ी, सॉरी। ठीक है, so correct answer is Athabasca, option number A is correct. देश दे रखे हैं और यूरेनियम उत्पादन के क्षेत्र हैं साइड में। कनाडा में है अथाबास्का और पोर्ट रेडियम। नेक्स्ट है अ, अमेरिका में कोलोराडो पठार है, कांगो में आपका कटंगा पठार है। बात करें विटवाटरसरैंड पहाड़ी की जो कि दक्षिण अफ्रीका में है। निम्नलिखित में से किसको जापान का डे जापान का डेट्रोय डेट्रोयट कहते हैं? ऑप्शन है ओसाका, नगोया, कावासाकी या फिर याकोहामा। सो करेक्ट आंसर जो है वह नगोया है, option number B is correct. Nagoya को जापान का डेट्रोयट कहते हैं। ये ऑटोमोबाइल और सूती वस्त्र का केंद्र है, जबकि ओसाका को जापान का मैनचेस्टर कहते हैं। ये वस्त्र उद्योग केंद्र है। निम्नलिखित में से किसको जापान का पिट्सबर्ग कहते हैं? ऑप्शंस हैं किनकी, नगोया, कावासाकी या फिर Yokohama. Correct answer is Kawasaki, option number C is correct. Kawasaki को जापान का पिट्सबर्ग कहते हैं। यह लौह इस्पात उद्योग का प्रमुख केंद्र है। जापान का किनकी किनकी प्रदेश सूती वस्त्र, लौह इस्पात, मोटर वाहन उद्योग का केंद्र है। निम्नलिखित में से कौन जापान में पोत निर्माण का प्रमुख केंद्र है? Your options are Osaka, Nagoya, Kawasaki या फिर Yokohama. So correct answer is Yokohama, option number D. Yokohama Japan का प्रमुख पोत निर्माण का केंद्र है। नेक्स्ट है, किस देश में बाजार आधारित लौह एवं इस्पात के कारखाने पाए जाते हैं? भारत में, जापान में, चीन में या फिर जर्मनी में? तो यह कारखाने पाए जाते हैं जापान में, option number B is correct. Japan में बाजार आधारित लौह एवं इस्पात के कारखाने पाए जाते हैं। यहाँ कच्चे माल की अल्पता के कारण मुख्यतः बाजार आधारित उद्योगों का विकास हुआ है। नेक्स्ट है, औद्योगिक केंद्र ग्रेट लेक्स प्रदेश कहाँ अवस्थित है? ऑप्शन है कनाडा, जापान, चीन या फिर यूएसए। यह अवस्थित है यूएसए में, option number D is correct. Great Lakes प्रदेश पूरे यूएसए तथा उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का प्रमुख औद्योगिक केंद्र है।
निम्नलिखित में से किसको विश्व की इस्पात राजधानी भी कहते हैं? शिकागो को, पिट्सबर्ग को, डेट्रॉइट को या फिर लॉस एंजलिस को? तो यह कहते हैं राजधानी हम पिट्सबर्ग को, विश्व इस्पात, विश्व की इस्पात राजधानी। Option number B is correct. USA का पिट्सबर्ग लोहा व इस्पात उत्पादन का केंद्र है, इसे विश्व की इस्पात राजधानी भी कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन यूएसए में वायुयान उद्योग के लिए जाना जाता है? शिकागो, सैन फ्रांसिस्को, डेट्रॉइट या फिर सिएटल। वायुयान उद्योग के लिए जिसको जाना जाता है वह है सिएटल, ऑप्शन नंबर डी। तो शहर दे रखे हैं और उद्योग दे रखे हैं, यानी कि किस उद्योग से संबंधित कौन सा शहर है। मांस प्रसंस्करण से संबंधित शिकागो है पहला, इसके अलावा कुछ और दिए गए हैं। सैन फ्रांसिस्को जो है सिलिकॉन वैली सॉफ्टवेयर उद्योग है, डेट्रॉइट जो है वह मोटर कार उद्योग से संबंधित है और सिएटल या फिर लॉस एंजलिस जो है ये वायुयान उद्योग से संबंधित हैं। औद्योगिक केंद्र न्यू इंग्लैंड प्रदेश किस देश में अवस्थित है? यूएसए में, ब्रिटेन में, जापान में या फिर न्यूजीलैंड में? तो यह अवस्थित है यूएसए में, option number A is correct. New England Pradesh USA में अवस्थित है, जो सूती वस्त्र, सूती व ऊनी वस्त्र, चमड़ा तथा मशीनरी उद्योग का केंद्र है। यूएसए का कौन सा केंद्र तेल एवं प्राकृतिक गैस उद्योग के लिए जाना जाता है? ऑप्शंस हैं फिलाडेल्फिया, सैन फ्रांसिस्को, ह्यूस्टन या फिर सिएटल। तो करेक्ट आंसर जो है वह ह्यूस्टन है, option number C is correct. Philadelphia locomotive उद्योग और जो ह्यूस्टन है वह तेल एवं प्राकृतिक गैस उद्योग है, ठीक है, ये दोनों नाम दे रखे हैं यहाँ पे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे रूस का मैनचेस्टर कहा जाता है? ऑप्शंस हैं लेनिनग्राद, उसके बाद है मैग्नेटोगोर्स्क, नेक्स्ट है टोगोसर्ग कह सकते हो, उसके बाद है Moscow and Ivanovo. So correct answer है Ivanovo, option number D. Ivanovo को रूस का मैनचेस्टर कहा जाता है। ये वस्त्र उद्योग हेतु प्रसिद्ध है। लेनिनग्राद जो है पोत निर्माण, कागज और मशीनरी उद्योग हेतु प्रसिद्ध है। बात करें अगर मैग्नीटोगोर्स्क की तो यह लोहा इस्पात उद्योग हेतु प्रसिद्ध है। मास्को जो है वह धातु, रसायन एवं मशीनरी हेतु प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मशीनरी एवं इंजीनियरिंग उद्योग का केंद्र गोर्की किस देश में अवस्थित है? ऑप्शन है यूएसए, ब्रिटेन, रूस या फिर न्यूजीलैंड।
सो, इसका जो करेक्ट आंसर है वह रूस है, ऑप्शन नंबर सी। गोरकी रूस रूस में है जो कि मशीनरी एवं इंजीनियरिंग उद्योग से संबंधित है। और चेल्याबिंस्क जो है वह वह भी रूस में है जो कि धातु और सैन्य मशीनरी उद्योग से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन संसार के सुप्रसिद्ध सूती वस्त्र एवं जलपोत निर्माण उद्योग के केंद्र हैं? मैनचेस्टर, लिवरपूल, उपरोक्त दोनों या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो यह है मैनचेस्टर और लिवरपूल दोनों है, आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। मैनचेस्टर व लिवरपूल इंग्लैंड के लंकाशायर औद्योगिक प्रदेश में स्थित संसार के सुप्रसिद्ध सूती वस्त्र एवं जलपोत जलपोत निर्माण उद्योग के केंद्र हैं। निम्नलिखित में से कौन निम्नलिखित में से इंग्लैंड का कौन सा शहर अपनी कटलरी उद्योग के लिए विश्व प्रसिद्ध है? ऑप्शंस यहाँ दे रखे हैं मैनचेस्टर, लिवरपूल, बर्मिंघम या फिर शेफील्ड। सो करेक्ट आंसर जो है वह है आपका Sheffield, option number D is correct. Sheffield cutlery उद्योग के लिए प्रसिद्ध है और बर्मिंघम की बात करते हैं तो यह आपका लौह व इस्पात उद्योग हेतु प्रसिद्ध है। नेक्स्ट, फ्रांस का कौन सा शहर रेशम वस्त्र उद्योग हेतु विश्व प्रसिद्ध है? पेरिस, लियोन, टुलूज या फिर शैम्पेन। तो करेक्ट आंसर जो है वह है आपका Lyon, option number B is correct. Paris fashion designing, motor गाड़ी और वायुयान उद्योग हेतु प्रसिद्ध है। बात करें लियोन की तो वह रेशम वस्त्र उद्योग हेतु प्रसिद्ध है। इसके अलावा टुलूज जो है वह लड़ाकू विमान उद्योग हेतु प्रसिद्ध है और शैम्पेन व बोर्डो शराब उद्योग के लिए। लॉरेन सार क्षेत्र जो कि लौह व इस्पात का केंद्र है किस देश में अवस्थित है? यूएसए, ब्रिटेन, रूस या फिर फ्रांस। तो यह अवस्थित है फ्रांस में, यानी कि option number D is correct. France का लोरेन सार क्षेत्र लौह व इस्पात उद्योग का प्रमुख केंद्र है। निम्नलिखित में से कौन चीन में सूती वस्त्र उद्योग हेतु प्रसिद्ध है? शंघाई, अंशन व कैंटन, वुहान या फिर चांगजुन चांगचुन। तो करेक्ट आंसर जो है वह शंघाई है, option number A is correct. Shanghai सूती वस्त्र उद्योग हेतु प्रसिद्ध है। अंशन व कैंटन लौह व इस्पात उद्योग हेतु प्रसिद्ध है। वुहान जलयान निर्माण उद्योग हेतु प्रसिद्ध है और चांगचुन ऑटोमोबाइल व मशीनरी हेतु प्रसिद्ध है। निम्नलिखित में से कौन तेल शोधन उद्योग के लिए चर्चित है?
बाकू, ग्लासगो, जोहान्सबर्ग या फिर किम्बरली। सो करेक्ट आंसर जो है वह बाकू है, option number A is correct. यहाँ देश दे रखे हैं, क्षेत्र दे रखे हैं उनके और उनके उद्योग भी दे रखे हैं। बात सबसे पहले बाकू की करेंगे जो कि अजरबैजान का क्षेत्र है, तेल शोधन के लिए यह प्रसिद्ध है, उद्योग जो है वह तेल शोधन है। ग्लासगो स्कॉटलैंड का क्षेत्र है, जलयान व मशीनरी के लिए प्रसिद्ध है। जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका का है जो कि सोना खनन हेतु प्रसिद्ध है और किम्बरले दक्षिण अफ्रीका का है जो कि हीरा खनन हेतु प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अपने कॉफ़ी उद्योग के लिए प्र, विश्व प्रसिद्ध है? ऑप्शन से मिलान, वेनिस, साओ पालो या फिर Maracaibo. So correct answer is Sao Paulo, option number C. यहाँ पर भी बिल्कुल उसी तरीके से ये टेबल दिया गया है। मिलान जो है वह इटली का क्षेत्र है और यह रेशम वस्त्र उद्योग हेतु प्रसिद्ध है। वेनिस इटली का ही क्षेत्र है जो कि कांच निर्माण हेतु प्रसिद्ध है। साओ पालो है ब्राज़ील का, लेकिन यह कॉफ़ी निर्माण हेतु प्रसिद्ध है और मरकैबो जो है वेनेजुएला का है जो तेल शोधन उद्योग हेतु प्रसिद्ध है। कौन सा शहर अपने सिगार उद्योग के लिए जाना जाता है? Your options are Ottawa, Havana, Abadan या फिर Essen. So correct answer is Abadan, option number C. Ottawa क्षेत्र जो है वह कनाडा का है, कागज़ उद्योग हेतु प्रसिद्ध है। हवाना क्यूबा का है जो कि सिगार उद्योग हेतु प्रसिद्ध है, जैसा कि अभी हम ऊपर जान चुके हैं। अबादान नाइजीरिया का क्षेत्र है, तेल शोधन हेतु प्रसिद्ध है। एसन जो है वह जर्मनी का है जो कि लौह व इस्पात इंजीनियरिंग उद्योग हेतु प्रसिद्ध है। निम्नलिखित में से कौन सा शहर अपने हीरा उद्योग के लिए जाना जाता है? ऑप्शन हैं डूंडी, एंटवर्प, स्कॉट सॉरी स्टॉकहोम या फिर मॉन्ट्रियल। तो यह है Antwerp, option number B is correct. Dundee जो है वह स्टॉक स्टॉक स्कॉटलैंड, एक सेकेंड मैंने कुछ ऊपर गलत तो नहीं पढ़ दिया, नहीं सही है। डूंडी जो है वह स्कॉटलैंड का है जो कि जूट वस्त्र उद्योग हेतु प्रसिद्ध है। एंटवर्प जो है बेल्जियम का है जो कि हीरा उद्योग हेतु प्रसिद्ध है। स्टॉकहोम जो है वह स्वीडन का है और यह जलपोत हेतु प्रसिद्ध है, जलपोत निर्माण। नेक्स्ट है मॉन्ट्रियल जो कि कनाडा में है और यह जलपोत निर्माण के लिए ही प्रसिद्ध है। सैंतीसवां क्वेश्चन है आई थिंक जिसका आंसर आपको दिख गया है। कौन सा देश अपने डेयरी उद्योग के लिए जाना जाता है? ऑप्शन हैं चिली, डेनमार्क, स्विट्जरलैंड या फिर उपरोक्त सभी। तो डेयरी उद्योग की यहाँ पर बात की जा रही है जो कि डेनमार्क है, option number B is correct. ठीक है, सेंटियागो चिली में है, शराब उद्योग के लिए प्रसिद्ध है और कोपेनहेगन डेनमार्क में है जो कि डेयरी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है जो कि इंजीनियरिंग हेतु प्रसिद्ध है। ऑस्ट्रेलिया की कूलगार्डी व कालगुर कालगुर्ली क्षेत्र किस खनिज के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? निकेल, लौह, सोना या फिर चांदी। तो यह प्रसिद्ध है लौह सॉरी लौह नहीं, सोना, सोना हेतु प्रसिद्ध है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। ऑस्ट्रेलिया की कोलगार्डी व कालगोल्गी क्षेत्र सोने के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध हैं। ऑस्ट्रेलिया का माउंट गोल्ड सर्वर गोल्ड सवर्थी किस खनिज की खानों के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन हैं बॉक्साइट, लौह, सोना या फिर चांदी। तो यह प्रसिद्ध है लौह हेतु। Option number B is correct. Australia का माउंट गोल्ड सवर्थी लौह अयस्क की खानों के लिए प्रसिद्ध है। थर्टी नाइन क्वेश्चन इस टॉपिक से बन रहे थे जो कि कंप्लीट हो चुके हैं। I am so sorry अगर इसमें भी मेरी वॉइस लो रही हो तो। वैसे मैंने पूरी कोशिश की है अपना अच्छा बेस्ट देने की यहाँ पर। सो ठीक है, पीडीएफ की अगर बात करते हैं तो साइट का लिंक मिल जाएगा इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप लोग वहाँ पे विजिट कर सकते हो, बाकी सारे टेस्ट की भी जानकारी मिल जाएगी, या फिर इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हो। Okay, so thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।